गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका आपका अपना यूट्यूब चैनल Ab Padhega India में। आज हम लेकर आए हैं आपके लिए Bihar amin का मॉडल सेट वन, जो कि पूरी तरह से पिछले प्रश्न पत्रों पर आधारित है और आपके आने वाले एग्जाम के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण साबित होगा। तो अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन दबा दीजिए ताकि हमारे सारे वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो आइए शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले एक बार हम अमीन के syllabus पर नज़र डालते हैं। तो अमीन का जो एग्जाम है वो टोटल 75 मार्क्स का होना है, जिसमें 50 मार्क्स के जीके और hindi से क्वेश्चन पूछे जाएंगे और 25 मार्क्स के क्वेश्चन मैथ से पूछे जाएंगे। पूरा syllabus मैं आपको यहाँ पे मेंशन कर दिया हूँ, आप इसको वीडियो को रोक के देख सकते हैं। अगर हम बात करते हैं जीके की, तो जीके में जो मेन पार्ट्स है वो है culture of Bihar, history of Bihar, science portion में अगर बात करेंगे तो फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो और इंडियन हिस्ट्री और इंडियन ज्योग्राफी। यहाँ पे वर्ल्ड ज्योग्राफी नहीं है और तो इसलिए, और वर्ल्ड हिस्ट्री भी नहीं है तो वो सब मत पढ़िएगा। अगर हम बात करते हैं आज के हमारे मॉडल सेट की, तो ये जो मॉडल सेट है वो पूरी तरह से syllabus को ध्यान में रखते हुए बनाया गया है और प्रीवियस पद पत्रों से प्रश्न पत्रों पर आधारित है। तो आइए शुरू करते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन कह रहा है, स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान रविन्द्रनाथ टैगोर ने नाइटहुड की उपाधि किस घटना के विरोध में वापस कर दी थी? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, जलियांवाला बाग हत्याकांड। देखिए एक्चुअली जो ये रविन्द्रनाथ टैगोर थे, इनको नाइटहुड की जो उपाधि मिली थी 1915 में दी गई थी ब्रिटिश सरकार के द्वारा, और फिर उन्नीस सौ उन्नीस में जलियांवाला बाग हत्याकांड के दौरान इन्होंने ये उपाधि वापस कर दी थी। साथ ही साथ याद रखिएगा, जलियांवाला बाग के विरोध में महात्मा गांधी ने केसरे हिंद की उपाधि भी वापस कर दी थी। एक और नाम याद रखिएगा, जमनालाल बजाज। जमनालाल बजाज ने राय बहादुर की उपाधि वापस कर दी थी। क्लियर है? चलिए अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है हमारा, सलवाई की संधि किस युद्ध से संबंधित है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध। और ये हुई कब थी? सत्रह सौ बेरासी में हुई थी सलवाई की संधि। प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध के बाद सत्रह मई सत्रह सौ बेरासी को सलवाई की संधि पर हस्ताक्षर किए गए थे। चलिए अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है हमारा, संकोश नदी किन दो राज्यों के बीच सीमा बनाती है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा आसाम एंड अरुणाचल प्रदेश, यानी कि ऑप्शन नंबर बी। अगर हम बात संकोश नदी के करते हैं तो ये उत्तरी भूटान से निकलती है, क्लियर है, और ये फिर असम में आने के बाद ब्रह्मपुत्र नदी में जाके मिल जाती है, समाहित हो जाती है। क्लियर है? चलिए अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है हमारा, भारत भूमध्य रेखा के उत्तर में किस अक्षांश के बीच में स्थित है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number A, eight degree four minute से लेकर सैंतीस डिग्री छः मिनट तक। देखिए थोड़ा सा इसको समझने का कोशिश कीजिएगा। ये जो इसका पॉइंट है ये है सैंतीस डिग्री छः मिनट, नीचे वाला जो पॉइंट है वो है एट डिग्री फोर मिनट। अगर हम आइलैंड को भी इसमें इंक्लूड कर देते हैं तब ये हो जाता है सिक्स डिग्री फोर मिनट, जिसको कि हम लोग बोलते हैं इंदिरा पॉइंट, ठीक है, या पिग्मेलियन पॉइंट बोला जाता है। इस एट डिग्री फोर मिनट पे क्या है, कन्याकुमारी है। इस सैंतीस डिग्री छः मिनट पे क्या है, इंदिरा कॉल है। अगर हम इधर बात कर लेते हैं तो यहाँ पे है सिक्सटी एट डिग्री सेवन मिनट, जो कि गौर मा गौर माता गुजरात है। और इधर बात करते हैं तो ये है ninety seven degree twenty five minute, जो कि है कहाँ है, किबिथू अरुणाचल प्रदेश है। क्लियर हो गया होगा। चलिए अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है हमारा, पंचायती राज व्यवस्था में सर्वोच्च निकाय कौन सा है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, जिला परिषद। देखिए हमारे कंट्री में जो पंचायती राज व्यवस्था है वो त्रिस्तरीय व्यवस्था है। त्रिस्तरीय व्यवस्था कहने का मतलब कि ग्राम स्तर पर ग्राम पंचायत है, प्रखंड स्तर पर पंचायत समिति है और जिला स्तर पर जिला परिषद है, जिसमें जिला परिषद क्या है, सबसे सर्वोच्च निकाय है, ठीक है। साथ ही साथ एक और चीज याद रखिएगा पंचायती राज व्यवस्था से कि ये तीनों स्तर पर, तीनों स्तर मतलब ग्राम स्तर पर भी, प्रखंड स्तर पर भी और जिला स्तर पर भी, तीनों स्तर पर एक तिहाई, एक तिहाई स्थानों पर महिलाओं का रिजर्वेशन है, महिला आरक्षण है। क्लियर है। अगर हम बात पंचायती राज व्यवस्था की कर लेते हैं तो ये तिहत्तरवां संविधान संशोधन द्वारा जुड़ा है और ये किसमें है, भाग नौ में है। क्लियर है। चलिए अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है हमारा, बिहार में किस स्थान पर भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का 1922 का अधिवेशन हुआ था? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी गया में। देखिए बिहार में याद रखिएगा 1922 में हुआ था गया में, जो कि कांग्रेस का अड़तीसवां था, ठीक है। और इसकी अध्यक्षता किसने किए थे? चितरंजन दास ने किया था। एक और याद रखिएगा बिहार से 1912 में बांकीपुर में, और ये अट्ठाईसवां था और इसकी अध्यक्षता आर एन माघोलकर ने किए थे। क्लियर है। चलिए अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, बिहार केसरी से किसे संबोधित किया जाता है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, यानी डॉक्टर श्री कृष्ण सिंह। क्लियर है। और ये जो डॉक्टर श्री कृष्ण थे जो बिहार के क्या थे, प्रथम मुख्यमंत्री भी थे, सीएम ऑफ बिहार थे। क्लियर है। और ये कब से कब तक रहे हैं? 1946 से लेके 1961 तक ये बिहार के मुख्यमंत्री के रूप में कार्य किए हैं, ठीक है। और इनके साथ साथ एक और चीज इनके बारे में याद रखिएगा कृष्ण सिंह के बारे में, कि ये देश के पहले ऐसे मुख्यमंत्री थे जिन्होंने जमींदारी प्रथा को खत्म किया था। चलिए एक चीज और याद रखिएगा, देखिए कृष्ण सिंह से अगर याद रखते हैं तो कृष्ण सिंह से एक बुक याद रखिएगा, फ्रीडम एंड बियॉन्ड।
ठीक है, फ्रीडम एंड बियॉन्ड ये लिखा गया है हमारे पूर्व राष्ट्रपति प्रतिभा सिंह पाटिल के द्वारा। और इस बुक में फ्रीडम एंड बियॉन्ड में प्रतिभा सिंह पाटिल ने जो सी कृष्ण सिंह और जवाहरलाल नेहरू के बीच में जो चिट्ठी के द्वारा आदान प्रदान, जो संदेश आदान प्रदान हुआ था, उसी के बारे में इन्होंने प्रतिभा सिंह पाटिल ने इस फ्रीडम एंड बियॉन्ड बुक में मेंशन किया है। तो कृष्ण सिंह से ये भी बुक का नाम याद रखिएगा। चलिए अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है हमारा, पूर्वी मध्य रेलवे क्षेत्र का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी यानी हाजीपुर। अगर हम फिलहाल की बात करें तो एट प्रेजेंट में 18 जोन है रेलवे में, पहले 17 थे, रिसेंटली एक नया जोन बना है जिसका नाम है southern coast railway, southern coast railway. और इसका हेडक्वार्टर यानी इसका मुख्यालय कहाँ है? विशाखापट्टनम में। क्लियर है? चलिए अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है हमारा, प्राचीन भीमा देवी मंदिर किस प्रदेश में स्थित है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा हरियाणा। ठीक है, ये हरियाणा में स्थित है। भीमा देवी मंदिर को ही, ये जो भीमा देवी मंदिर है, इसी मंदिर को उत्तर भारत का खजुराहो कहा जाता है। क्लियर है? ठीक है, और ये हरियाणा के पंचकुला जिले में स्थित है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा कह रहा है, निम्न में से कौन सा महाजनपद वर्तमान बिहार के क्षेत्र में स्थित नहीं था? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी यानी बस। देखिए अगर बात करते हैं अंग, अंग की, तो ये भागलपुर है अभी, इसका तत्कालीन क्षेत्र अगर देखिएगा तो ये भागलपुर है। अगर इसकी बात कर लेते हैं तो ये मुजफ्फरपुर और दरभंगा के आसपास है। और अगर मगध की बात करते हैं तो ये जो बिहार का पटना गया क्षेत्र है वो मगध है। क्लियर है? ये जो बस है वो अभी कहाँ है? अभी यूपी में है, मतलब इलाहाबाद के आसपास का क्षेत्र है ये। ठीक है, अगर हम बात कर लेते हैं महाजनपद का, तो भारत 16 महाजनपदों में बटा हुआ था। क्लियर है? और इसकी जानकारी हमें मिलती कहाँ से? इसकी जानकारी हमें बौद्ध ग्रंथ के अंगुत्तर निकाय से मिलती है कि भारत 16 महाजनपदों में बटा हुआ था। तो ये भी क्वेश्चन बहुत बार पूछा जाता है कि भारत 16 महाजनपदों में बटा हुआ था, इसकी जानकारी हमें कहाँ से मिलती है? तो उसका आंसर हो जाएगा कि बौद्ध ग्रंथ अंगुत्तर निकाय से इसकी जानकारी मुझे मिलती है। क्लियर है? चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, जट जाटिन लोक नाट्य नृत्य किस राज्य में विख्यात है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी बिहार में। चलिए अगला क्वेश्चन है, बिहार के मिथिला में गाए जाने वाले गीत लगनी राग किस अवसर पर गाया जाता है? तो इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी विवाह शादी विवाहों के अवसर पर यह गीत लगनी राग गाया जाता है। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन है, किसे भारत का राष्ट्रकवि होने का गौरव प्राप्त है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी रामधारी सिंह दिनकर। ठीक है, अगर हम रामधारी सिंह दिनकर की बात करें तो इनका जन्म बिहार के बेगूसराय जिले में हुआ था।
और इनके कुछ प्रमुख कृतियां भी याद रखिएगा, जैसे कि कुरुक्षेत्र, उर्वशी, रेणुका, सूरज का विवाह, ये सारे इन्हीं का था। ठीक है, इनको उन्नीस सौ बहत्तर में ज्ञानपीठ पुरस्कार भी मिला था। किसके लिए? उर्वशी के लिए। क्लियर है? चलिए अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, भारत का पहला नगर निगम कौन सा है? तो इसका जो सही आंसर है ये हो जाएगा option number A, sorry option number D, Madras. Clear है? चलिए, और इसकी स्थापना कब हुई थी? 1687 में, सोलह सौ सतासी में। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, मोर भारत का राष्ट्रीय पक्षी कब घोषित किया गया था? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी 1963, उन्नीस सौ तिरसठ में। अगर हम भारत के और राष्ट्रीय चिन्हों के बारे में बात कर लेते हैं तो राष्ट्रीय पुष्प है कमल, राष्ट्रीय पेड़ है बरगद, राष्ट्रीय नदी है गंगा, राष्ट्रीय चिन्ह है अशोक चिन्ह, राष्ट्रीय पशु है बाघ और राष्ट्रीय फल है आम। तो ये सारे चीज भी आप याद रखिएगा। चलिए अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से कौन राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग का चेयरमैन हो सकता है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, यानी भारत का सेवानिवृत्त सेवानिवृत्त मुख्य न्यायाधीश। कोई भी जो भारत का रिटायर्ड मुख्य न्यायाधीश होगा, चीफ जस्टिस, वही इस राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग का चेयरमैन हो सकता है। और अभी अगर फिलहाल की बात करें तो अभी फिलहाल में राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष हैं एच एल दत्तू। क्लियर है? अगर हम राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग की बात कर लेते हैं तो इसकी स्थापना उन्नीस सौ तिरानवे में हुई है और इसका जो मुख्यालय है वो नई दिल्ली में है। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन है, भारत में विधानसभा चुनाव से पहले चुनाव आचार संहिता कितने समय पूर्व लगती है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि उस तारीख से जब चुनाव आयोग चुनावों की तारीखों की घोषणा करता है। अगर हम बात कर लेते हैं चुनाव आयोग की, ठीक है, अगर हम बात यहीं पे चुनाव आयोग की करते हैं तो चुनाव आयोग से याद रखिएगा कि चुनाव आयोग यानी निर्वाचन आयोग का वर्णन भाग पंद्रह में है और अनुच्छेद 324 से लेकर तीन सौ उनतीस के बीच में इसका वर्णन किया गया है। ठीक है, चुनाव आयोग से एक और चीज याद रखिएगा कि चुनाव आयोग जब बना था तो वो एक सदस्यीय कमेटी थी। ठीक है, एक सदस्यीय आयोग था, फिर उसको उन्नीस सौ तिरानवे में जाके तीन सदस्यीय कर दिया गया है और अभी फिलहाल में जो निर्वाचन आयोग है वो तीन सदस्यीय आयोग है। क्लियर है? चलिए फिर है नेक्स्ट क्वेश्चन कि डाइट किस देश की संसद का नाम है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, जापान की नाम है। अगर हम यहीं पे दूसरे ऑप्शन की बात कर लेते हैं तो फ्रांस की संसद को बोला जाता है नेशनल असेंबली, स्पेन की संसद को बोला जाता है कॉर्टेस और इटली के संसद को बोला जाता है मजलिस।
क्लियर है? चलिए अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है हमारा, चर्म रोग के उपचार में प्रयोग किए जाने वाला रेडियो आइसोटोप कौन है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी रेडियो फास्फोरस। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से वह व्यक्ति कौन है जिसे भारतीय मिसाइल प्रौद्योगिकी का पिता कहा जाता है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी डॉक्टर होमी जहांगीर भाभा। और इनको उन्नीस सौ चौवन में पद्म भूषण अवार्ड भी मिला है, याद रखिएगा होमी जहांगीर भाभा को। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, महाद्वीप जहां मानव से संबंधित जीवाश्म सबसे अधिक मिले हैं वो कौन महाद्वीप है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, अफ्रीका महाद्वीप। अफ्रीका महाद्वीप से ही मानव से संबंधित सबसे ज्यादा जीवाश्म मिले हैं। और ये अफ्रीका से और चीजें भी याद रखिएगा कि ये विश्व का दूसरा सबसे बड़ा महाद्वीप है और सब पहले नंबर पे कौन है? पहले नंबर पे एशिया, दूसरे नंबर पे अफ्रीका। ठीक है, अगर हम अफ्रीका की बात और करते हैं तो और याद रखिएगा कि ये एकमात्र ऐसा महाद्वीप है जिससे होकर विषुवत वृत्त, कर्क वृत्त और मकर वृत्त तीनों गुजरते हैं। क्लियर है? एक चीज और याद रखिएगा, ये अफ्रीका की एक है कांगो नदी। ठीक है, अफ्रीका महाद्वीप की एक कांगो नदी है जो विषुवत रेखा को दो बार काटती है। ठीक है, और एक नाम याद रखिएगा लिम्पोपो नदी, लिम्पोपी नदी जो मकर रेखा को दो बार काटती है। ठीक है, तो एक याद रखिएगा कांगो नदी जो कि विषुवत रेखा को दो बार काटती है और एक लिम्पोपी नदी जो कि मकर रेखा को दो बार काटती है। क्लियर है? चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा कह रहा है, उंगलियों के निशानों का बहुरंगीय सतह पर उभारने के लिए निम्न में से किसका प्रयोग होता है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी फ्लोरेसेंट पाउडर का यूज होता है। अगला क्वेश्चन है, शुष्क पाउडर अग्निशामक में होता है, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, बालू और सोडियम बाइकार्बोनेट। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन है, एल्युमिनियम को शुद्ध किया जा सकता है, तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा इलेक्ट्रोलाइसिस, यानी विद्युत अपघटन, यानी ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, और इसी विद्युत अपघटन मतलब इलेक्ट्रोलाइसिस के द्वारा ही एच टू ओ को भी ब्रेक किया जाता है, मतलब वाटर को भी ऑक्सीजन और हाइड्रोजन में हम तोड़ सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, पार्किंसन रोग के इलाज को विकसित करने में महत्वपूर्ण योगदान देने के लिए निम्न में से किसे नोबेल पुरस्कार प्रदान किया गया है? ठीक है, तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number A, Arvid Carlsson. अगर पार्किंसन की बात करते हैं तो पार्किंसन एक बीमार है जिसमें बीमारी है जिसमें इंसान अपने बॉडी बैलेंसिंग को खो देता है। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन है, बिहार में ऑपरेशन चाणक्य क्यों शुरू किया गया था? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी बाजार में दैनिक आवश्यक वस्तुओं को मिलावटता समाप्त करने के लिए। मतलब जो आज के डेट में डेली लाइफ चीज में आज बाजार में जो मिलावट हो रही है उस चीज को रोकने के लिए बिहार में ऑपरेशन चाणक्य शुरू किया गया था। क्लियर है? चलिए अब अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, बिहार में चावल विकास और अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी आरा भोजपुर में।
अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, बिहार का ओदंतपुरी विश्वविद्यालय किस विषय के लिए प्रसिद्ध था? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी तंत्र विद्या के लिए। ठीक है, ओदंतपुरी विश्वविद्यालय जो था वो तंत्र विद्या के लिए फेमस था। ठीक है, इसकी स्थापना 770 ईस्वी में हुई थी और इसकी स्थापना करवाया था किसने? प्रथम पाल नरेश गोपाल ने करवाया था। ओदंतपुरी विश्वविद्यालय की स्थापना प्रथम पाल नरेश गोपाल ने करवाया था। ठीक है, ये अभी फिलहाल में नालंदा के आसपास में स्थित है, नालंदा से अप्रॉक्स 6-7 मील की दूरी पर स्थित है ये। चलिए अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, ग्रामीण क्षेत्रों में गरीबी रेखा से नीचे कौन माना जाता है? ठीक है, तो इसका, इसकी जो सही आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, जिसकी दैनिक खपत 2400 कैलोरी से कम हो। और अगर यही हम बात अगर शहरी क्षेत्र की कर लेते हैं तो शहरी क्षेत्र में हो जाएगा 2100 कैलोरी से कम। तो ये दोनों याद रखिएगा, ग्रामीण में 2400 और शहरी में 2100 कैलोरी। अगला क्वेश्चन है, बिहार का सबसे बड़ा साहित्यिक सम्मान कौन सा है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी राजेंद्र सम्मान। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन है, विश्व जैव विविधता दिवस कब मनाया जाता है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि 22 मई को मनाया जाता है। ठीक है, अगर हम बात कर लेते हैं 2020 की, मतलब इस साल की, तो इस साल का जो इसका थीम था वो था our solutions are in nature, मतलब हमारा समाधान प्रकृति में ही निहित है। अगर हम 22 मार्च को बात करते हैं तो 22 मार्च को मनाया जाता है विश्व जल संरक्षण दिवस। 22 अप्रैल को मनाया जाता है पृथ्वी दिवस। अगर हम बात 21 जून को करते हैं तो 21 जून को मनाया जाता है अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन है, स्वतंत्र भारत के लिए व्यक्तिगत रूप से पहला ओलंपिक पदक पदक किसने जीता था? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा option number B, K D Jadhav ने। और ये कब जीता था? उन्नीस सौ बावन के समर ओलंपिक्स में। ठीक है, और किस चीज में? रेसलिंग में। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन है, the world beneath his feet किसकी जीवनी है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा option number A, Pullela Gopichand. आपको दिख भी रहे होंगे ये फिगर में, ये है पुलेला गोपीचंद। ठीक है, अगर हम पुलेला चल पुलेला गोपीचंद की बात करते हैं तो ये भारत के स्टार बैडमिंटन खिलाड़ी हैं और ये कोच भी हैं। ठीक है, अभी आप रिसेंटली नाम सुने होंगे साइना नेहवाल का, बहुत ज़्यादा नाम सुने होंगे आप लोग। तो ये जो साइना नेहवाल के जो कोच हैं वो यही हैं, मतलब एक तरह से आप कह सकते हैं साइना नेहवाल के जो टीचर हैं वो यही हैं। क्लियर है? चलिए अगर हम पुलेला गोपीचंद की बात कर लेते हैं तो इनको 2014 में पद्म भूषण सम्मान से भी सम्मानित किया गया है। ठीक है, साथ ही साथ इनको द्रोणाचार्य सम्मान से भी सम्मानित किया जा चुका है।
चलिए अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, सुल्तान अजलान शाह कप किस खेल से संबंधित है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी हॉकी से संबंधित है। और इसकी शुरुआत कब की गई थी? उन्नीस सौ तिरासी में की गई थी और मलेशिया में किया गया था ये सबसे पहले। ठीक है, एक्चुअली क्या था कि मलेशिया के एक नौवें राजा थे, नाइन्थ नंबर वाले जो राजा थे उनका नाम था सुल्तान अजलान शाह। ठीक है, और उन्हीं के नाम पर यह ट्रॉफी भी ये शुरू किया गया था हॉकी में। अगर हम बात कर लेते हैं हॉकी के, तो हॉकी से कुछ और याद रखिएगा, Rangaswamy cup, Aga Khan cup, Dhyanchand trophy, ये सारा चीज का संबंध किससे? हॉकी से है। चलिए अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है हमारा, महेंद्र का संधि विच्छेद क्या है? तो इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, महाजोर इंद्र। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा शब्द संज्ञा से बना हुआ विशेषण है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी इच्छुक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रसभरा कौन सा तत्पुरुष समास है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, करण तत्पुरुष समास। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मैं आज नहीं पढ़ूंगा कौन सा वाक्य है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, निषेधवाचक वाक्य है ये, मैं आज नहीं पढ़ूंगा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, ईमानदारी कौन सी संज्ञा है? तो ईमानदारी कौन सी संज्ञा है? भाववाचक संज्ञा। संज्ञा के पांच भेद आप लोगों ने पढ़ा होगा, तो ईमानदारी कौन सा है? भाववाचक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नाक कौन सा शब्द है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी रूढ़ शब्द। कौन सा है? रूढ़ शब्द है। चलिए अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, भारतीय क्रांति का पिता किसे कहा जाता है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी बाल गंगाधर तिलक को। ठीक है, अगर बाल गंगाधर तिलक की बात करते हैं तो इनसे याद रखिएगा कि सबसे पहले स्वराज की मांग इन्होंने ही की थी, बाल गंगाधर तिलक ने ही किया था। एक और चीज बाल गंगाधर तिलक से याद रखिएगा कि इनको ये जो भारतीय क्रांति का पिता था वो किसने कहा था? तो क्या नाम था उनका? बैलेंटाइन चिरोल। बैलेंटाइन चिरोल ने ही इन्हें भारतीय क्रांति का पिता कहा था। क्लियर है? चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, महात्मा गांधी कांग्रेस की किस अधिवेशन में एकमात्र अध्यक्ष बने थे? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी बेलगांव में। ठीक है, ये हुआ कब था? 1924 में, और ये कांग्रेस का 40वां नंबर का अधिवेशन था जिसमें महात्मा गांधी अध्यक्षता किए थे, और ये एकमात्र ही है, इसके अलावा कभी महात्मा गांधी अध्यक्षता नहीं किए थे। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन है, विकास और शांति के लिए संयुक्त राष्ट्र यूएन संघ की सद्भावना राजदूत किसे नियुक्त किया गया है? तो इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, नेत्रा। इनका नाम है एम नेत्रा।
ठीक है, ये मात्र तेरह साल की एक तमिलनाडु की मदुरी जगह, तमिलनाडु में मदुरी जगह, वहाँ से ये बिलोंग करती हैं और ये मात्र तेरह सालों की हैं। और इनके फादर हैं, फादर का नाम है सी मोहन, जो कि एक छोटे से दुकान में सैलून चलाते हैं। ठीक है, अब इन्हें बनाया क्यों गया है, इनने ऐसा क्या किया है, तो अभी ये जो कोविड उन्नीस महामारी है उसके लिए इनके इनके फादर ने ऑलरेडी पहले से पाँच लाख रुपए सेविंग कर रखे थे इनको, इनकी पढ़ाई के लिए, लेकिन बाई फोर्सली इनने अपने पिता को क्या किया कि वो पाँच लाख रुपए देने के लिए कहा कि आप कोविड से हेल्प कर दीजिए लोगों को। ठीक है, और इसी के लिए इनको फिर goodwill ambassador to the poor बनाया गया यूएन के द्वारा। क्लियर है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसने ये by world interpret of the year का पुरस्कार जीता है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा option number C, Kiran Mazumdar Shaw. यही है किरण मजुमदार शाह, आपको दिख रहा होगा फोटो में। और ये बाइकॉन एक कंपनी है, इसकी कार्यकारी अध्यक्ष हैं। क्लियर है, और ये ये अवार्ड पाने वाली तीसरे भारतीय हैं। ठीक है, थर्ड नंबर की भारतीय हैं और पहली भारतीय महिला हैं। बाद बाकी जो दो हैं वो पुरुष हैं। तो अगर महिला में पूछेगा तो ये पहली भारतीय महिला है और अगर टोटल में पूछेगा तो ये तीसरे नंबर के भारतीय हैं। अगर हम बात कर लेते हैं और दोनों की, तो सबसे पहले 2005 में ए आर नारायण मूर्ति को ये अवार्ड मिला था और उसके बाद 2014 में उदय कोटक को ये अवार्ड मिला था और फिर 2020 में अभी किरण मजुमदार शाह को ये अवार्ड मिला है। क्लियर है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, केंद्रीय सड़क और परिवहन मंत्रालय ने हाल ही में बी एस सिक्स मानक वाले सभी वाहनों पर किस रंग की एक पट्टी लगाना अनिवार्य कर दिया है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी हरा रंग। आप सुने होंगे B S four, B S six, देखिए ये actually B S one, B S two होता है, लेकिन इंडियन गवर्नमेंट ने बी एस फोर के बाद बी एस फाइव ना ला के बी एस सिक्स लाया है डायरेक्ट अभी। ठीक है, ये बी एस का मतलब क्या होता है? बी एस का मतलब, बी एस यहाँ पे फुल फॉर्म है बी एस का, भारत स्टेज। ठीक है, और ये है क्या B S four, B S six? ये एक तरह से पॉल्यूशन इमिशन कंट्रोल का एक यूनिट है B S four, B S six. Clear है, इमिशन स्टैंडर्ड है पॉल्यूशन का। अगला क्वेश्चन है हमारा, हाल ही में किस रेलवे जंक्शन को सीआईआई के द्वारा गोल्ड रेटिंग दी गई है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, त्रिची, जिसको हम लोग बोलते हैं क्या, तिरुचिरापल्ली। ये तमिलनाडु का एक स्टेशन है। ठीक है, इसी को सीआईआई के द्वारा गोल्ड रेटिंग दिया गया। अगर सीआईआई की बात करते हैं तो सीआईआई का फुल फॉर्म होता है कॉन्फेडरेशन ऑफ इंडियन इंडस्ट्री। ठीक है, इसकी स्थापना अठारह सौ पंचानवे में हुआ था और इसका मुख्यालय नई दिल्ली में है। क्लियर है, चलिए अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। तो अगला क्वेश्चन है, डब्ल्यू एच ओ ने भारत के किस एनजीओ को विश्व तंबाकू निषेध दिवस दो हज़ार बीस से सम्मानित किया है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, सीड्स। ये सीड्स क्या है, एक एनजीओ है और इसी को विश्व तंबाकू निषेध दिवस, और ये कब मनाया जाता है, इकतीस मई को मनाया जाता है। अगर हम सीड्स की बात करते हैं तो सीड्स का फुल फॉर्म है sustainable environment and ecological development society, जिसकी स्थापना उन्नीस सौ चौरानवे में की गई थी। क्लियर है, चलिए अगला क्वेश्चन है, राजस्थान के कुल क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत हिस्सा थार मरुस्थल में स्थित है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी 60%। अगर हम बात थार मरुस्थल की कर लेते हैं तो थार मरुस्थल विश्व का 10वां सबसे बड़ा मरुस्थल है। ठीक है, अब भारतीय उपमहाद्वीप में लगभग वर्ग किलोमीटर, इतना वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है, अलमट्टी बांध किस नदी पर स्थित है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, कृष्णा नदी पर स्थित है। ठीक है, और ये है कहाँ में? उत्तरी कर्नाटक में अलमट्टी बांध। और ये बना कब था? 2005 में। अगर कृष्णा नदी की बात करते हैं तो कृष्णा नदी से एक और चीज याद रखिएगा, इसी पे नागार्जुन सागर परियोजना है। बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है कि नागार्जुन सागर परियोजना किस नदी पर है, तो यह कृष्णा नदी पर स्थित है। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन है, भारत में बॉक्साइट का सर्वाधिक उत्पादन किस राज्य के द्वारा किया जाता है? तो इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, उड़ीसा। ठीक है, ये भारत के कुल बॉक्साइट का आधा, मतलब आप कह दीजिए तो 50% अकेले उत्पादन करता है उड़ीसा। उड़ीसा से और याद रखिएगा, बॉक्साइट के साथ साथ कोयला में ये सबसे श्रेष्ठ उत्पादन करता है, निकेल, क्रोमाइट, ठीक है, ये सब में उड़ीसा नंबर 1 है भारत में। क्लियर है? अगर हम बात यहीं पे दूसरे ऑप्शन राजस्थान की कर लेते हैं तो राजस्थान सबसे ज़्यादा इंडिया में चांदी और कच्चा तेल यहीं होता है राजस्थान में। अगर हम बात कर्नाटक की कर लेते हैं तो सबसे ज़्यादा सोना यहीं होता है। क्लियर है? चलिए, तो ये था आज के वीडियो में टोटल हमने 50 क्वेश्चंस कवर किए हैं, जिसमें कि आप देख रहे होंगे कि हिंदी, बिहार का हिस्ट्री, बिहार का कल्चर और current affairs और इंडियन ज्योग्राफी, इंडियन हिस्ट्री, मतलब सारे क्वेश्चन जो जो syllabus में टॉपिक है सारे टॉपिक को कवर किया गया है। क्लियर है? तो आशा करते हैं आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो लाइक जरूर कर दीजिएगा और साथ ही साथ कमेंट करके बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। और अगर आगे इस सीरीज को कंटिन्यू करना है तो भी बताइएगा, क्योंकि रिसेंटली अमीन का एग्जाम होने वाला है और ये सीरीज अब कंटिन्यू कर दिया जाएगा ताकि आप लोगों को आने वाले एग्जाम में काफ़ी बेनिफिट मिल सके। Thanks for watching.